हेलो एवरीवन, मैं मिसली and you're watching Miracle Unique classes. एक ऐसा वर्ड लाया हूँ जिसे आपने बचपन से लेकर आज तक गलत ही सुना है, और जाहिर सी बात है कि जब आपने गलत सुना है तो फिर सही कैसे बोलोगे भाई मेरे, आपने उसे गलत ही उच्चारित किया होगा। वो कौन सा वर्ड है वो तो मैं आपको बता दूंगा, लेकिन आपसे मैं अगर पूछूं कि क्या आप cricket के दीवाने हो तो कहोगे कि हाँ सर, ये भी कोई पूछने वाली बात है, मैं तो बहुत बड़ा फ़ैन हूँ cricket का, खेलना हो देखना हो चाहे जो भी हो, cricket के मामले में तो काफ़ी एक्सपर्टनेस है हमारे अंदर। वो तो मेरे अंदर भी हुआ करती थी, सबके अंदर कुछ ना कुछ होती है। और हम सभी जब cricket खेलते हैं तो cricket में कई सारे ऐसे words होते हैं जो अक्सर इस्तेमाल में आते हैं, लेकिन कुछ ऐसे words भी होते हैं जो सही हम नहीं बोल पाते, जिनकी प्रोनाउंसिएशन हम सही नहीं कर पाते, क्योंकि हम सही नहीं सुने होते हैं ना। और अगर हम गांव समाज से बिलोंग करते हैं तब तो बात ही कुछ अलग है, तब तो फिर एक परसेंट भी ऐसा नहीं हो सकता है कि उन शब्दों को हम सही बोलें। मैं सभी शब्दों की बात नहीं कर रहा हूँ, cricket के कुछ गिने चुने शब्दों की बात कर रहा हूँ जो इंग्लिश से आए हुए हैं, जिनका ओरिजिन इंग्लिश है। कुछ ऐसे शब्द जिन्हें हम बिल्कुल गलत प्रोनाउंस करते हैं, इस पे मैं ऑलरेडी आपको वीडियो दे चुका हूँ। बात को बिना घुमाए फिराए इनडायरेक्टली मैं आता हूँ डायरेक्ट पॉइंट पे और आपको डायरेक्टली बताता हूँ कि वो कौन सा वर्ड है जिससे आपने गलत सुना भी है और गलत बोला भी है। वो है क्रीच। आपने बोला होगा ना क्रीच। अगर बॉलर अपना पैर क्रीच से बाहर करके डालता हो तो फिर वो नो बॉल होता है, और अगर बैट्समैन क्रीच से बाहर अपना पैर रखा हो और पीछे वाले ने यानी, अ, विकेट कीपर ने अगर स्टंप कर दिया तो वो आउट हो जाता है। मैं उसी क्रीच की बात कर रहा हूँ, किसी दूसरे क्रीच की बात नहीं कर रहा हूँ। लेकिन असल में क्या आप जानते हो कि वो क्रीच नहीं है? उसकी सही स्पेलिंग क्या है पहले आपको बता दूं ताकि आपके होश ठिकाने आ जाए और आप समझ सको कि अच्छा वो तो क्रीच नहीं था, वो तो कुछ और ही था। उसकी स्पेलिंग होती है C R E A S E, C R E A S E. भाई साहब कहीं सी एच तो नहीं आया? नहीं आया ना? तो फिर वो च किधर से आया? आप जो च कहते हो वो आया किधर से, जब उसमें सी एच का साउंड है ही नहीं तो वो तो क्रीज है। Crease, C R E A S E, crease. ऐसे ही कुछ और भी वर्ड आपको मैं बताऊंगा। तो ये तो बात हो गई कि भाई उसे हम क्रीच नहीं बोलते, उसे तो हम क्रीज बोलते हैं। ऐसे ही cricket में कुछ और भी words होते हैं जिस पे मैं वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन आप वो वीडियो नहीं देखोगे, मुझे पता है आपके पास उतना वक्त नहीं है ना कि आप उन वीडियोज़ को भी देखोगे। तो मैं इस वीडियो में कुछ और शब्दों को कवर कर देता हूँ जिसे हम लोग अक्सर गलत समझते हैं या उसको गलत बोलते हैं। जब कभी भी हम अच्छा सा शॉट खेलते हैं ना सीधे की तरफ, तो क्या कहते हैं स्टेट में। अरे भाई मेरे, मैं स्टेट में बहुत लंबे लंबे छक्के मारा करता हूँ। मेरा एक रिकॉर्ड है कि मैंने इतना दूर छक्का लगाया था ना, वहाँ तक आज तक मेरे फील्ड में यानी मेरे गांव का कोई भी बंदा उतना दूर छक्का नहीं लगा पाया, क्योंकि मैं स्टेट में बहुत अच्छा खेलता हूँ। यानी आप राज्य में बहुत अच्छे खेलते हो, हम्म?
आप सीधे बहुत अच्छे खेलते हो। तो असल में वो स्टेट नहीं है, थोड़ी सी आप लोगों की गलती है। पहले उसके स्पेलिंग आप सुन लो, वो है S T R A I G H T, straight, वो स्टेट नहीं है। अगले वर्ड की बात करें जिसे हम कहते हैं एम्पायर, और ये सारी चीज़ें मैं खासकर उन बच्चों को बता रहा हूँ जो गांव से बिलोंग करते हैं। अगर आप शहर नगर से हो तो शायद आप अच्छे बोलते हो या फिर आपकी प्रोनाउंसिएशन अच्छी होगी, लेकिन मेरा उद्देश्य खासकर सरप्राइजिंग फैक्ट का ये रहता है कि गाँव के जितने बच्चे हैं, गाँव के जितने लोग हैं, उन लोगों की मैं प्रोनाउंसिएशन को ठीक करूँ, इसलिए बता रहा हूँ। नहीं तो आपको लगेगा कि क्या सर ये सब तो हम जानते हैं फिर भी आप बता रहे हो। तो चलो अगले वर्ड को बात कर लेते हैं। अगला वर्ड जो है वो है हमारा एम्पायर। ई का साउंड तो उसमें है नहीं, आपको स्पेलिंग बता दूं क्योंकि स्पेलिंग बताता हूं तभी आपके होश ठिकाने आते हैं। उसके स्पेलिंग है U M P I R E, वो है अंपायर। ये तो उतनी गलती नहीं होती, आप सही बोलते होगे, मुझे भी यकीन है। और सबसे लास्ट वर्ड की बात करें जो कि है date ball. Date ball, date ball का नाम सुना है आपने? अरे ज़रूर सुना होगा भाई मेरे, cricket की दीवानगी तो सबके अंदर है। वो असल में डेट बॉल नहीं है, डेट मीन्स तारीख, तारीख डालना, दिनांक, खजूर। तो क्या खजूर बॉल बोलना चाहते हो, तारीख बॉल बोलना चाहते हो? नहीं ना। वो जो डेट बॉल होती है वो असल में डेट नहीं होती, वो तो होती है dead, D E A D, dead. Dead means मृत, मरा हुआ, यानी उस बॉल की गिनती नहीं होती है। अगर आप हाफ पिच से भी पहले अगर पटक देते हो गेंद को या गिराते हो अपनी गेंद को, तो क्या हो जाता है, वो डेड बॉल हो जाता है। डेट बॉल नहीं होता, वो असल में डेड होता है। तो जो भी शब्द मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएं, आप cricket खेलते हो अच्छी बात है, खेलो, मैंने भी बहुत खेला है, है ना, लेकिन इन शब्दों का सही प्रोनाउंसिएशन तो कर लिया करो, क्योंकि सही प्रोनाउंसिएशन आपकी अंग्रेजी को काफ़ी इंप्रेसिव बनाती है, आपको पढ़े लिखे साबित करने के लिए काफ़ी है और आपको इलिटरेट कहीं भी प्रूव नहीं होने देती। ये इंग्लिश ही है तो आपकी प्रोनाउंसिएशन अच्छी होनी चाहिए। मैं बार बार आप लोगों को कहता हूँ कि प्रोनाउंसिएशन बहुत ही ज़रूरी चीज़ है। प्रोनाउंसिएशन से आपकी अपनी लैंग्वेज से, आपकी अपनी भाषा से आपकी पहचान होती है कि आप कितने पढ़े लिखे हो। तो फिर अपनी भाषा को, अपनी लैंग्वेज को, अपनी प्रोनाउंसिएशन को बेहतर बनाओ ना, क्या दिक्कत है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।